Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. और काफ़ी सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि ये जो Chapter 5 है nai samasyae, ये हमारा भारत की खोज का चैप्टर है, इसकी हम समरी लेकर के आए। तो स्टार्ट करते हैं। नई समस्याओं में ये चैप्टर में क्या है कि हर्षवर्धन जो राजा थे उत्तर भारत में, एक शक्तिशाली साम्राज्य के शासक थे, मतलब वो काफ़ी उनका पावरफुल एम्पायर था और वो अपना शासन चला रहे थे। और विद्वान चीनी यात्री हुआनजांग नालंदा में अध्ययन कर रहे थे। तो नालंदा में अध्ययन कर रहे थे हुआनजांग, हर्षवर्धन जो है काफ़ी अच्छा अपना शासन चला रहे थे उत्तर भारत में। उसी समय अरब में इस्लाम अपना रूप ग्रहण कर रहा था, मतलब अरब में यानी कि अरेबियन पेनिनसुला जो है, जैसे कि सऊदी अरेबिया है और काफ़ी सारे जो अरेबियन पेनिनसुला के देश हैं, वहाँ पर इस्लाम काफ़ी फैल रहा था, बढ़ रहा था। भारत के मध्य भाग तक पहुँचने में इसे लगभग 600 वर्ष का समय लगा और जब उसने राजनीतिक विजय के साथ भारत में प्रवेश किया तब वह बहुत बदल चुका था और उसके नेता दूसरे लोग थे। तो जब इस्लाम आया उधर अरब की साइड, उसके लगभग 600 साल बाद इस्लाम जो है भारत आया। इस्लाम भारत आया यानी कि जो इस्लाम धर्म है वहाँ से इस्लाम धर्म के लोग वहाँ से आए और इंडिया में भी फिर काफ़ी कन्वर्जन्स हुए, मतलब लोगों ने अपना धर्म परिवर्तन किया और इस्लाम में मतलब अपना धर्म अपना लिया इस्लाम को। अरब वाले भारत के उत्तर पश्चिमी छोर तक पहुंचकर वहीं रुक गए। उत्तर पश्चिमी छोर भारत का यानी कि जो उस समय का भारत जो तब पाकिस्तान भी था, तो पाकिस्तान वाला रीजन और दिल्ली तक वाले रीजन में जो है ये अरब लोग वहाँ पर रुक गए। अरब सभ्यता का क्रमशः पतन हुआ और मध्य तथा पश्चिमी एशिया में तुर्की जातियाँ आगे आईं। तो फिर जो अरब सभ्यता थी जो अरेबियन पेनिनसुला में फैली हुई थी वो मतलब गिरने लगी, उसका पतन होने लगा। पतन होने का मतलब होता है जो सभ्यता थी वो अब गिरावट में आ गई, ख़त्म सी होने लगी थी। तो मध्य एशिया यानी कि मिडिल ईस्ट में जो टर्की, टर्की जो आज एक देश है, वहाँ के जो तुर्क लोग थे वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ने लगे थे। वो भी इस, मतलब इस्लाम धर्म को ही फॉलो करते थे, मगर वो अरब धर्म, अरब में जिस तरीके का इस्लाम फॉलो किया जाता था उससे अलग तरीके का, मतलब थोड़ा डिफरेंस था तुर्की वाले इस्लाम में। भारत के सीमावर्ती प्रदेश से यही तुर्क और अफगान इस्लाम को राजनीतिक शक्ति के रूप में भारत लेकर के आए। तो इंडिया में जो इस्लाम फैला या फिर इस्लाम में कन्वर्जन हुए, वो जो तुर्की लोग थे, जो टर्की वाले रीजन से आए थे, उन्होंने इस्लाम को फैलाया था भारत में। लगभग 300 वर्ष तक भारत पर कोई और आक्रमण नहीं हुआ। तो ये जब हर्षवर्धन का टाइम था उसके बाद लगभग 300 साल तक फिर कोई और आक्रमण नहीं हुआ। 1000 ईसी के आसपास, तो 1000 ईसी से पहले 300 वर्ष तक कोई आक्रमण नहीं हुआ, तो लगभग 1000 ईसी एडी इसको हम इंग्लिश में कहते हैं, 1000 ईसी के आसपास अफगानिस्तान से सुल्तान महमूद गजनी ने भारत पर आक्रमण करने आरंभ किए। तो गजनी के आक्रमण के बारे में आपने सुना होगा कि बहुत लूटा है उसने देश को। तो 1000 एडी के आसपास इसने गजनी ने अफगानिस्तान से आकर के बहुत हमले किए देश पर।
महमूद गजनवी तुर्क था, तो तुर्क इस्लाम फैल रहा था, तो यही था कि तुर्क था महमूद गजनवी, जिसने मध्य एशिया में अपनी ताकत बढ़ा ली थी। जो ईस्ट, ईस्टर्न एशिया है, जो अफगानिस्तान और काफ़ी उधर वाला रीजन, वहाँ पर इसने अपनी ताकत बढ़ा ली थी महमूद गजनवी ने। उसने बड़ी निर्ममता से कई आक्रमण किए और बहुत खून खराबा हुआ, मतलब उसने बहुत इंडिया पे अटैक्स किए थे और खूब खून खराबा हुआ था, खूब मतलब बुरी तरीके से लूट करके जाता था, कहते ना त्राही त्राही मचा के जाता था। हर बार महमूद अपने साथ बहुत बड़ा खजाना भी लूट करके लेकर आया, कई मंदिर लूटे हैं इसने हमारे देश के। महमूद ने पंजाब और सिंधु को अपने राज्य में मिला लिया, तो पंजाब और सिंध पर अटैक करके जो है अपने एरिया में इसने मिला लिया था, अफगानिस्तान वाले एरिया में। वह हर दावे के बाद गजनी लौट जाता था। वह कश्मीर पर विजय नहीं पा सका था, मतलब कश्मीर नहीं जीत पाया था और बहुत सारा एरिया, एरिया इसने अपने कब्जे में कर लिया था। यह पहाड़ी देश उसे रोकने और मार भगाने में सफल हो गए, तो पहाड़ी इलाकों पर वो ज़्यादा कब्जा नहीं कर पाया था गजनी। काठियावाड़ में सोमनाथ से लौटते हुए राजस्थान के रेगिस्तानी इलाकों में भी उसे भारी हार खानी पड़ी। इस आखिरी धावे के बाद वह फिर नहीं लौटा। तो काठियावाड़ से सोमनाथ मतलब खूब लूटपाट करके जब राजस्थान वाले रीजन में जा रहा था तो फिर मतलब वो काफ़ी वो हार का उसको सामना करना पड़ा। फिर उसके बाद वो कई हमले करने के बाद फिर इंडिया वापस नहीं आया, खूब लूट के ले गया, बट फिर एक टाइम के बाद फिर नहीं आया। ऑब्वियसली कितना आएगा हारने के बाद, वैसे तो यहाँ से जीत के जाता था बट वापस जाते जाते राजस्थान वाले रीजन में वो हार गया था, फिर वापस नहीं आया। 1930 में इसकी मौत हो गई थी। उसकी मौत के लगभग 160 वर्षों से अधिक समय तक ना तो भारत पर कोई आक्रमण हुआ, ना ही पंजाब के आगे तुर्की, तुर्की शासन का विस्तार हुआ। तो जब वो मर गया उसके लगभग 160 साल तक फिर इंडिया पे कोई अटैक नहीं हुआ और जो टर्की वाला शासन था वो भी वहीं तक पंजाब वाले रीजन तक सिमट कर रह गया। इसके बाद शहाबुद्दीन गौरी नाम के एक अफगान ने गजनी पर कब्जा कर लिया। फिर ये शाह गौरी, घुरी गौरी करके है ना, इसने कब्जा कर लिया अफगानिस्तान पे महमूद गजनी के बाद। फिर और गजनी साम्राज्य का फिर अंत हो गया। तो गजनी साम्राज्य का अंत हुआ और अब गौरी सम, जो गौरी घूरी वहीं पर अलग अलग प्रोनाउंसिएशन है, फिर गौरी साम्राज्य का स्थापना हुई और ये फिर आगे बढ़ा। इसने भी अटैक किया इंडिया पे काफ़ी। फिर चौदहवीं शताब्दी के अंत में तुर्क मंगोल तैमूर ने उत्तर की ओर से आकर दिल्ली की सल्तनत को ध्वस्त कर दिया। तो दिल्ली सल्तनत को तैमूर ने गिराया और कब्जा कर लिया। वह कुछ ही महीने भारत में रहा। वह दिल्ली आया और फिर लौट गया, पर जिस रास्ते से वह आया उसी को उसने वीरान कर दिया। तो मतलब जिस रास्ते से आया लूटपाट इतनी मचाई, वीरान कर दिया का यही मतलब होता है। भारत में भारत में जिन दुर्भाग्यपूर्ण बातों में वृद्धि हुई उसमें एक थी पर्दा प्रथा। तो जब इस्लामिक इन्वेजन हुआ हमारे देश में, उसके बाद पर्दा प्रथा, पहले पर्दा पर्दा होता है ना कि घूंघट करना, वो सब हमारे देश में पहले नहीं था, मगर इतने ज़्यादा जो हमले हुए थे हमारे देश में उसके बाद ये पर्दा प्रथा आ गई थी। ऐसा क्यों हुआ स्पष्ट नहीं है कि भाई ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि मेरे ख्याल से शायद काफ़ी कुछ गलत चीज़ें हुई होंगी उसके बाद ही पर्दा प्रथा आई होगी। पर भारत में पर्दा प्रथा का विकास मुगल काल में हुआ।
तब हुआ यह हिंदू और मुसलमानों दोनों के पद और आदर की निशानी समझा जाने लगा। औरतों को अलग पर्दे में रखने की यह प्रथा उन इलाकों में उच्च वर्गों में विशेष रूप से फैली थी जहां मुसलमानों का प्रभाव सबसे अधिक था। तो जहां मुसलमान सबसे ज़्यादा थे वहीं पर सबसे ज़्यादा हिंदू धर्म में पर्दा प्रथा आ गई। अब इसके कई सारे रीजंस हो सकते हैं, बुक में इसके बारे में बात नहीं की गई है। उस मध्य और विशाल पूर्वी प्रदेश में जिसमें दिल्ली, संयुक्त प्रांत, राजपुताना, मतलब आप समझ लीजिए जो राजस्थान वाला रीजन है, पंजाब, बिहार, हरियाणा, दिल्ली, इसका जो रीजन है, बंगाल और ये बंगाल वाला रीजन, काफ़ी सारा पूरा नॉर्थ इंडिया अब मुगल्स के कब्जे में आ गया था। लेकिन अतीत बात है कि अजीब बात है कि पंजाब और सरहदी सूबे जो मुख्यतः मुस्लिम इलाके थे, पर्दे की प्रथा उतनी कड़ी नहीं थी। तो पर्दे की प्रथा जो पंजाब वाले रीजन थे वहाँ इतनी नहीं थी, बट जो नॉर्थ इंडिया था बाकी उसमें काफ़ी ज़्यादा पर्दा प्रथा फैल गई थी। पंजाब यहाँ पे सिर्फ आज इंडिया वाला पंजाब नहीं, जो पाकिस्तान भी पहले इंडिया का हिस्सा था, वहाँ बहुत बड़ा पंजाब का एरिया था, वहाँ की भी बात हो रही है इसमें। बाबर का व्यक्तित्व आकर्षक है। वह नई जागृति का शहंशाह, बहादुर और साहसी, जो कला और साहित्य तथा अच्छे रहन सहन का शौकीन था। तो हम ना इसमें मतलब टुकड़ों टुकड़ों में पढ़ रहे हैं, थोड़े थोड़ा सा कि भाई पहले हर्षवर्धन था, फिर उसके बाद घुरी, गजनबी, कितने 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 लोग आए, उनके बारे में हमें चैप्टर्स में थोड़ी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो इसमें अब बाबर के बारे में बताया गया है। अकबर भारत में मुगल खानदान का तीसरा शासक था, फिर भी साम्राज्य की बुनियाद उसी ने पक्की की थी। तो अकबर तीसरा था मुगल शासन में, सबसे पहले बाबर, फिर हुमायूं, फिर अकबर। बट जो स्ट्रेंथ बनाई थी ना, जो ताकत बनाई थी मुगल शासन की, वो अकबर ने ही बनाई थी। उसके बाबा ने दिल्ली के सिंहासन पर 1526 ईस्वी पर विजय प्राप्त कर ली थी। भारत आने के चार वर्ष के भीतर ही बाबर की तो मृत्यु हो गई थी। बाबर का पौत्र, मतलब उसका पोता जो था अकबर था, उससे बहुत अधिक आकर्षक था, गुणवान था, मतलब काफ़ी ज़्यादा एक्टिव था और उसने बहुत सारे एरिया पर अपना कंट्रोल कर लिया था इंडिया में। वह बहादुर और दुस्साहसी योग्य सेनानायक था। इस सबके अलावा विनम्र, दयालु, आदर्शवादी और स्वप्नदर्शी था। मतलब लोगों को इसने काफ़ी आर्ट में, लिटरेचर में, हर फील्ड में अकबर के टाइम पर प्रोग्रेस हुई थी हमारे देश में। साथ ही वह लोगों का ऐसा नेता था जो अपने अनुयायियों में तीव्र स्वाभि स्वामी भक्ति उत्पन्न कर सके, यानी कि तीव्र स्वामी भक्ति, इसके जो अनुयायी थे, यानी कि इसके जो फॉलोअर्स थे, लोग थे, वो इसको बहुत ज़्यादा सम्मान देते थे और अकबर को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। वह लोगों के दिल और दिमाग पर विजय हासिल करना चाहता था। तो दिल पर भी, कहते हैं ना कि दिमाग पर कि डर से नहीं, कि दिल पर भी लोगों के विजय हासिल करना चाहता था, यानी कि एक अच्छा राजा बनना चाहता था। ऐसा राजा नहीं जिससे लोग डरे, ऐसा राजा जिससे लोग प्यार भी करें। इस तरह का राजा अकबर बनना चाहता था और इसी तरह का राजा अकबर बना भी था। अकबर ने अपने चारों ओर अत्यंत प्रभावशाली लोगों का समुदाय इकट्ठा किया हुआ था जो उसके आदर्शों के प्रति समर्पित थे। इन लोगों में फैजी, अब्दुल फजल नाम के दो मशहूर भाई, बीरबल, राजा मान सिंह, अब्दुल रहीम खाने खाना शामिल थे। तो अकबर के नवरत्न, तो नौ रत्न, यानी कि इसके जो नौ रत्न आप कह सकते हैं, नौ लोग थे जो मतलब बहुत ही सुपर टैलेंटेड थे और अकबर के एक मंत्रिमंडल, मतलब बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही अच्छा मंत्रिमंडल था इसका, जिनको हम नवरत्नों के नाम से भी जानते हैं। उसमें एक ऐसे नए समन्वित धर्म की शुरुआत करने का प्रयत्न किया जो सबको मान्य हो। मतलब अकबर ने एक ऐसा धर्म बनाने की कोशिश की थी जो हर धर्म की अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ ले, बट ये धर्म कोई फैला नहीं ज़्यादा। स्वयं अकबर निश्चित रूप से हिंदुओं में उतना ही लोकप्रिय था जितना मुसलमानों में। तो हिंदू मुसलमान दोनों ही अकबर को बहुत पसंद करते थे। मुगल वंश भारत भारत में इस तरह स्थापित हुआ जैसे वह भारत का अपना वंश हो। तो मतलब ऐसा नहीं, ये लोग बाहर से आए हुए थे टर्की से, बट फिर भी बिल्कुल भारत के ही रीति रिवाजों में घुल मिल गए थे मुगल्स। हिंदी के सबसे प्रसिद्ध कवियों में से मलिक मोहम्मद जयासी, जिसने पद्मावत लिखा, और अब्दुल रहीम खाने खाना जो अकबर दरबार के अमीरों में थे। तो अब्दुल रहीम खाने खाना एक नवरत्नों में से एक थे ना, तो मतलब ये जिन्होंने मलिक मोहम्मद जयासी पद्मावत जिन्होंने लिखी है, पद्मावत मूवी भी बनी है, और खाने खाना ये अकबर के ही दरबार में कोर्ट में लोग थे। ये दोनों बहुत अच्छे पोएट्स थे। मुगल शासनकाल के दौरान बहुत से हिंदुओं ने दरबार की भाषा फ़ारसी में पुस्तक लिखी। इनमें से कुछ पुस्तकें कालजयी रचनाएं मानी जाती हैं। मतलब बहुत ही अच्छी अच्छी किताबें पुस्तकें भी अकबर के समय पर लिखी गई थी। क्या बताया ना कि सारे के सारे धर्मों को, चाहे धर्मों को भी बढ़ावा देता था, लिटरेचर हो, पोएट्स हो, सबको बढ़ावा ये दिया करता था अकबर। अब आया औरंगज़ेब। औरंगज़ेब समय के विपरीत चलने वाला शासन था, शासक था। ये अच्छा नहीं था, इसने लोगों को बहुत परेशान किया। अपनी सारी योग्यता उत्साह के बावजूद उसने अपने पूर्वजों के द्वारा किए गए कामों पर पानी फेरने का प्रयास किया। वह धर्मांध और कठोर नैतिकवादी था, मतलब अच्छा इंसान नहीं था, दूसरे धर्म के लोगों को बहुत परेशान करता था। उसे कला या साहित्य से कोई प्रेम नहीं था। हिंदुओं पर पुराना घृणित जजिया कर लगाकर और उनके बहुत से मंदिरों को तोड़वाकर उसने अपनी प्रजा के बड़े हिस्से को नाराज़ किया। मतलब औरंगज़ेब अच्छा नहीं था, मतलब बहुत ही ख़राब था ये, हिंदुओं के प्रति काफ़ी बुरा था और बहुत सारे मंदिर इसने तोड़वाए, हिंदुओं पर अलग से टैक्स लगाया गया जजिया करके, तुम हिंदू हो इसलिए तुम कर दो। उसने उन अभिमानी राजपूतों को भी नाराज़ किया जो मुगल साम्राज्य के अवलंब और स्तंभ थे। तो राजपूतों की वजह से ही मतलब मुगल शासन बहुत अच्छे से चल रहा था, क्योंकि राजपूतों को बहुत अच्छे से साथ में लेकर चलते थे मुगल शासक, बट ये औरंगज़ेब जो था इसने सब खराब कर दिया था। सन 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद 100 वर्ष तक भारत पर अधिकार करने के लिए विविध रूपों से संघर्ष चलता रहा। तो औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद जितने भी मुगल शासक थे ना, सब बहुत ही कमज़ोर थे। तो अलग अलग जगह से कोई अटैक कर रहा, कोई कुछ हो रहा, मतलब हड़कंप सा मचा हुआ था देश में। अठारहवीं शताब्दी में भारत पर अधिकार के चार दावेदार थे। चार लोग बेसिकली सामने आए मुगल शासन एक तरह से गिरने के बाद। एक थे मराठे, दक्षिण में हैदर अली, उसका बेटा टीपू सुल्तान, और फिर उसके बाद फारसीसी फ्रांस से लोग आए थे, और फिर अंग्रेज़, और अंग्रेज़ फिर जीत गए इन सब की लड़ाइयों में। अंग्रेज़ों ने फिर लगभग 200 साल तक हमारे देश को गुलाम बना करके रखा। एक दूसरे पर कुछ और ही ढंग का भारतीय राजनेता राजपूतों के जयपुर का सवाई जय सिंह थे। तो सवाई राजा जय सिंह, इनके बारे में पढ़ेंगे। उनका समय कुछ और पहले था और उनकी मृत्यु 1743 ईस्वी में हुई थी। वह औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद होने वाली उथल-पुथल के समय के टाइम पर ये थे। वह बहादुर योद्धा, कुशल राजनयिक तो थे ही, इससे बढ़कर वह गणितज्ञ, खगोल विज्ञानी, नगर निर्माण करने वाले और उनकी दिलचस्पी इतिहास के अध्ययन में थी। मतलब ये साइंस को, आर्ट्स, लिटरेचर, हर चीज़ को बहुत बढ़ावा दिया करते थे सवाई जय सिंह।
जय जयसिंह ने जयपुर, दिल्ली, उज्जैन, बनारस और मथुरा में बड़ी बड़ी वेधशालाएँ बनवाई। तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा, आप मुझे बताएंगे कि इन्होंने पांच चीज़ें बनवाई हैं सनडायल टाइप की, क्या नाम है उनके? जंतर मंतर, जंतर मंतर नाम है, जंतर मंतर इन्होंने बनाया, उसमें टाइम पता लगा सकते हैं। उन्होंने जयपुर नगर बसाया, जयपुर भी इन्होंने ही बसाया है सवाई जयसिंह ने, जयपुर इनके ही नाम पर है। उन्होंने उस समय के कई यूरोपीय नगरों के नक्शे इकट्ठे किए और फिर अपना नक्शा खुद बनवाया। इन पुराने यूरोपीय नगरों के कई नक्शे जयपुर के अजैब नगर में सुरक्षित हैं। तो मतलब इन्होंने यूरोप में जिस तरीके से शहर बसाए गए थे उनकी स्टडी करी और अच्छे से जयपुर शहर को बसाया। इंग्लैंड का भारत में आगमन तब हुआ जब 1600 ईस्वी में रानी एलिजाबेथ ने ईस्ट इंडिया कंपनी को परवाना दिया। तो इसके आगे हम लोग ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ेंगे चैप्टर में। तो 1600 में क्वीन एलिजाबेथ ने एक परवाना दिया कि भाई अब जाओ ट्रेड करो इंडिया में, इंडिया को गुलाम बनाओ। तो ये हम लोग का फिफ्थ चैप्टर था। इस चैप्टर में हम लोगों ने एक तरह से नए दौर की शुरुआत, किस तरीके से क्या क्या समस्याएं आई थी, नई समस्याएं, और फिर अब हम लोग पढ़ेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी और अंग्रेज़ों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.